Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Kant on human dignity. Kant कौन है? तो इमैनुअल कांट पहचानते हो ना आप? जियोग्राफी में भी पढ़ा है आपने इमैनुअल कांट को, ठीक है। अभी Political Theory में मैंने आपको जब Rights वाला, जस्टिस वाला चैप्टर पढ़ाया था, तो जस्टिस वाले चैप्टर में भी हमने देखा था कि इमैनुअल कांट जो है वो जस्टिस की बात इसलिए करते क्योंकि जस्टिस जो है वो ह्यूमन डिग्निटी से जुड़ा हुआ है। तो ह्यूमन डिग्निटी के बहुत बड़े सपोर्टर रहे हैं, ठीक। अब देखो कौन है तो इमैनुअल कांट जर्मन फिलोसोफर है जिन्होंने अलग अलग तरह से एथिक्स पे, पॉलिटिकल साइंस पे, जियोग्राफी पे अपनी फिलोसॉफी दी है, अपने आइडियाज दिए हैं। तो हम यहाँ पे इनके आइडिया को क्यों पढ़ रहे हैं सर? Rights चैप्टर है हमारा, उसमें ह्यूमन डिग्निटी कहां से आ गई है? तो अभी पिछले वीडियो में क्या पढ़ के आए हम? पिछले वीडियो में ये पढ़ा हमने कि Rights की जो ओरिजिन है, ठीक है, where do rights come from, ये हमने पढ़ा। तो Rights का जो ओरिजिन है, तो इनिशियली क्या था कि लोग ये बोलते थे कि rights are given to us by nature, ठीक है, rights are given to us by God. पहले के पॉलिटिकल थ्योरिस्ट ये नोशन मानते थे। फिर over the period of time क्या हुआ, हमने देखा कि Rights को Rights इसलिए माना जाने लगा क्योंकि हम एक ह्यूमन बीइंग है और हम हैं तो हमसे हमारे अधिकार हैं, ठीक है। तो Rights को मोरलेस फिर क्या हुआ कि नेचुरल राइट के कंसेप्शन से हटा के ह्यूमन राइट पे डाल दिया गया। अब ह्यूमन राइट जो है तो कंटिन्यूअसली एक्सपैंड हो रहे हैं। अब ह्यूमन Rights की जब बात करते हैं तो ह्यूमन Rights सबसे इंपॉर्टेंट जो कंसेप्ट है ह्यूमन राइट का, वो डिग्निटी से जुड़ा हुआ है। कैसे, क्या कहते हैं इमैनुअल कांट, वो सारी चीजें मैं आपको समझाऊंगा। देखो ये जो हम बोल रहे हैं ना कि Rights का ओरिजिन हमने ह्यूमन Rights से जोड़ दिया, क्योंकि Rights, हमारे Rights कहां से ओरिजिनेट होते हैं? हमारे Rights वहां से ओरिजिनेट होते हैं कि हम ह्यूमन है तो एज ए ह्यूमन हमें Rights होना चाहिए। लेकिन ये जो सोच है ना, ये सोच ऐसा नहीं कि लोग सुबह सो के उठे होंगे और बोलने लगे होंगे, ठीक है। इसके पीछे क्या है, किसी ने आइडिया दिया होगा, इसके पीछे किसी ने एक्सप्लेनेशन दिया होगा, थिंकर्स का, फिलोसोफर्स का कंट्रीब्यूशन रहा होगा। उसी चीज को हम समझने की कोशिश करेंगे। आ गया समझ में? चलो देखो तो क्या है ये जो स्टेटमेंट है, इसे पढ़ना अच्छे से। Everything has either a price or a dignity. What has a price is such that something else can also be put in its place as its equivalent. ठीक है। By contrast, that which is elevated above all price and amidst of no equivalent has a dignity. ये जो स्टेटमेंट है ना, बहुत मतलब कह सकते हैं बहुत गहराई है इन शब्दों में। कभी सो के उठो या फिर नींद ना आए ना तो बैठ के सोचना, बस यूं ही बैठ के सोचना। क्या कहना चाह रहे इमैनुअल कांट कि हर चीज की एक वैल्यू होती है, एक प्राइस होती है, ठीक है। कुछ भी हो, चाहे वो आपका टाइम हो उसकी भी प्राइस होती है, चाहे वो आपका घर हो, चाहे वो आपका कह सकते हैं कोई सामान हो, आपकी गाड़ी हो, आपका घोड़ा हो, कुछ भी हो, ठीक है। हर चीज की क्या होती है, एक वैल्यू होती है। एवरीथिंग क्या लिखा है, everything has either a price. अगर वैल्यू नहीं होती, प्राइस में कैलकुलेट नहीं कर सकते, तो दूसरी एक और चीज क्या होती है कि हर चीज की एक डिग्निटी होती है। अब ये आप ह्यूमन बीइंग से जोड़ के देखना, डिग्निटी मतलब क्या होता है, गौरव, ठीक है, गरिमा, मर्यादा, इन चीजों की जब हम बात करते हैं तो वो डिग्निटी होती है, ठीक है। अब डिग्निटी क्या एक तरह से इंटेंजिबल है, ऐसा थोड़ी ना कि कहीं जाते हुए दिखेगी आपको डिग्निटी। हर इंडिविजुअल का अपना एक आत्मसम्मान होता है, सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, सेल्फ रिस्पेक्ट से जोड़ सकते हो आप डिग्निटी को, ठीक है। तो अब यहां पे क्या बताया गया कि दो चीजें होती है, हर चीज के दो डायमेंशन होते हैं, या तो उसकी एक कीमत होती है या तो उसकी एक डिग्निटी होती है। तो अब क्या होता है, देखो कीमत किस चीज की होती है, what has a price is such that Something else can also be put in its place and its equivalent. मतलब हर चीज की जो प्राइस होती है ना तो उसको बदला जा सकता है। कैसे? फॉर एग्जाम्पल, अब ये स्मार्ट बोर्ड है, अब स्मार्ट बोर्ड टूट जाएगा मान लो, ठीक है, नहीं तोड़ रहे हैं लेकिन पढ़ाएंगे कैसे फिर। स्मार्ट बोर्ड अगर टूट जाता है तो क्या होगा, इसे हम क्या कर सकते हैं, जितने का नुकसान हुआ उतना पैसा दे सकते हैं। तो हर वो चीज जिसकी प्राइस होती है ना, जिसकी एक कीमत होती है, उसे आप पैसे से रिप्लेस कर सकते हो। आगे समझ में? तो what has a price is such that something else can also be put in its place as its equivalent. लेकिन क्या होता है, डिग्निटी के केस में चीजें अलग होती है, ठीक है। डिग्निटी क्या होता है, by contrast that which is elevated above all price. आप किसी एक इंडिविजुअल की डिग्निटी की कीमत नहीं लगा सकते हो। आगे समझ में? डिग्निटी की कीमत नहीं लगा सकते हो, ठीक है, जो हर प्राइस से ऊपर है, ठीक है, नो इक्विवेलेंट, जिसकी बात क्या की जा रही है, जिसका कोई इक्विवेलेंट ना हो, वो डिग्निटी होती है। तो अब ये जो पूरी कहानी बताई, ये जो स्टेटमेंट पढ़ा, तो आपको लग रहा है इसका मतलब क्या हुआ सर, आखिर कहना क्या चाहते हो थ्री इडियट वाले स्टाइल में, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज बताता हूं कि इस स्टेटमेंट के थ्रू इमैनुअल कांट ये कहना चाहते हैं कि दुनिया में हर चीज की एक कीमत हो सकती है, लेकिन एक ऐसी चीज जिसकी कोई कीमत नहीं होती है, जो हर कीमत से ऊपर होती है, वो आपकी गरिमा होती है, आपका गौरव होता है, ठीक है, आपकी डिग्निटी होती है। अब वो इतनी अच्छी लाइन क्यों बोल के चले गए? क्योंकि he was a flag bearer of human dignity. वो बात करते थे कि सबसे ऊपर ह्यूमन डिग्निटी होना चाहिए, ह्यूमंस को हमें ह्यूमंस की तरह, मतलब ह्यूमंस को हमें क्यों इक्वल ट्रीटमेंट, क्यों जस्टिस की बात करी, क्यों Rights की बात कर रहे हैं, क्योंकि वो ह्यूमन है। अब जब आप एक ह्यूमन और आप एक दूसरे ह्यूमन से डील कर रहे हो ना, तो आपको अटमोस्ट इंपॉर्टेंस उसकी डिग्निटी को देना चाहिए, बाकी सारी चीज बाद में आएगी, ठीक है। तो अब क्या होता है कि human beings possess dignity, clear हो गया। अब हर ह्यूमन बीइंग की डिग्निटी होती है अकॉर्डिंग टू इमैनुअल कांट। अब therefore they are valuable in themselves, और इसीलिए क्या है, और डिग्निटी की कोई कीमत नहीं है, ठीक है, डिग्निटी की कोई कीमत नहीं है। वही बताया ना कि by contrast that which is elevated above all prices, जो हर कीमत से ऊपर है वो डिग्निटी होती है, जिसका कोई इक्विवेलेंट नहीं होता है। तो इमैनुअल क्या कहते हैं, इमैनुअल कांट क्या कहते हैं कि हर चीज की जब डिग्निटी होती है, और तो डिग्निटी के होने के कारण क्या हर चीज की अपने आप में एक वैल्यू होती है जिसे कैलकुलेट नहीं कर सकते हो आप। तो आप ये मत सोचो कि आप किसी की डिग्निटी को हर्ट करके क्या कर दोगे, कंपनसेट कर दोगे, नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो वो क्या कहते हैं, for Immanuel Kant this simple idea has a deep meaning. और हर इंसान की जब डिग्निटी होती है जिसकी वैल्यू इनफाइनाइट पे है, ठीक है, जिसकी वैल्यू क्या है अनंत पे, आपको नहीं पता कहां है वैल्यू, तो उसके चलते क्या है इमैनुअल कांट अपने आइडियाज को एक बहुत डीप मीनिंग देते हैं, ठीक है। It meant that every person has dignity and ought to be treated by virtue of being a human being. अब जब हर इंसान की एक डिग्निटी है तो आपको ह्यूमन बीइंग की तरह ट्रीट करना होगा, ठीक है, उसे ह्यूमन बीइंग की तरह ट्रीट करना होगा। A person may be uneducated, poor और पावरलेस। अब चाहे वो गरीब हो, ठीक है, अनएजुकेटेड हो, पावरलेस हो, लेकिन इन सारी चीजों से ऊपर क्या है, वो एक ह्यूमन है। अब जब वो एक ह्यूमन है तो उस ह्यूमन के चलते क्या उसकी एक डिग्निटी है, जैसे आपकी डिग्निटी वैसे उसकी डिग्निटी। तो आप हर इंसान को इक्वल मतलब इक्वल कह सकते हैं फुटिंग पे क्या करोगे, देखोगे, आप इक्वल Rights की बात करोगे, आगे ना समझ में। और क्या कहते हैं, he may even be dishonest और इमोरल। अब वो इंसान गलत हो सकता है लेकिन वो इंसान की एक डिग्निटी है। अब इंसान की जब डिग्निटी है तो फिर वही वाली बात आ गई कि आप क्या करोगे, उसे इक्वल Rights दोगे, जस्टिस की जब बात आएगी तो उसे समान पायदान पे देखा जाएगा, ठीक है। Yet he remains a human being and deserves to be given minimum dignity. तो जो मिनिमम डिग्निटी बनती है वो तो आपको देना पड़ेगा, चाहे इंसान अच्छा हो, बुरा हो, मॉरल हो, इमोरल हो, डिसऑनेस्ट हो, कैसा भी हो, ठीक है। और इसी आइडिया को क्या कहा जाता है, moral conception of rights. Moral conception of rights कैसे क्या होता है इसको एक्सप्लेन करते हैं, चलो समझना, ठीक है। For Kant to treat people with dignity was to treat them morally. अब लोगों को डिग्निटी के साथ ट्रीट करना, इसलिए नहीं डिग्निटी के साथ ट्रीट करना क्योंकि लीगल सैंक्शंस हैं या फिर इसलिए कि आपको राजा से डर लगता है या फिर आपको कहीं पनिशमेंट मिल जाएगी। लोगों को डिग्निटी से ट्रीट करना इसलिए करना है क्योंकि उन्हें हमें मॉरली भी ट्रीट करना है, ठीक है। मतलब ये कंसेप्ट वही है कि to treat people with dignity was to treat them morally, मतलब नैतिकता ये बनती है। मॉरलिटी क्या होती है, एक तरह से आप देख सकते हो, देखो एथिक्स और मॉरलिटी में डिफरेंस होता है, लेकिन अभी हम यहाँ पे ऐसे यूज कर लेते हैं कि जब आप बात करते हो ना कि बिना रूल्स के, बिना किसी चीज के आपका मन क्या कहता है, ठीक है, वो आपकी मॉरलिटी कहती है। तो उस तरह से आप इंडिविजुअल्स को उनकी डिग्निटी के साथ ट्रीट करो, ये आपके मन से निकल के आना चाहिए, इसलिए नहीं कि कहीं एक्सटर्नल आपके ऊपर कोई ऑब्लिगेशंस हैं, ठीक। और इसी चीज को मॉरल कंसेप्शन ऑफ राइट कहा गया है कि आप जब दूसरों के अधिकारों को अपने मन से देखोगे, ठीक है, दूसरों के अधिकारों को अपने मॉरल कंसेप्शन से समझने की कोशिश करोगे कि जैसे मेरे अधिकार है वैसे सामने वाले के भी अधिकार है, ठीक है, तब क्या होगा, तब आप कह सकते हैं कि एक जस्टिफाइड वे में Rights प्रोवाइड किए जा सकते हैं। तो ध्यान रखना कि मॉरल कंसेप्शन ऑफ Rights की बात कौन करते हैं, इमैनुअल कांट करते हैं, जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं। तो इस तरह से आपको ये थ्योरीज पता रहना चाहिए कि मॉरल कंसेप्शन ऑफ राइट की बात किसने करी, इमैनुअल कांट ने करी है, ठीक है। This position rest upon two argument. और अब इतनी जोरदार तरीके से वो क्या कहते हैं कि ह्यूमन डिग्निटी की बात कर रहे हैं इमैनुअल कांट, तो वो क्यों कर रहे हैं, ठीक है। तो वो दो आर्ग्यूमेंट देते हैं, क्या कि first we should be treating others as we would like to be treated ourself, ठीक है। तो वो कहते हैं कि ह्यूमन डिग्निटी की जब बात आती है ना, तो हमेशा हमें क्या करना होगा, दूसरे लोग जो हैं, ठीक, उनके Rights को ऐसे देखना होगा, उन्हें ऐसे ट्रीट करना होगा जैसा हम अपने के लिए चाहते हैं, ठीक है। मतलब ऐसा रहता है ना कि आप जो आप अपने लिए नहीं चाहते वो आप दूसरे के लिए नहीं चाह सकते, आपको दूसरे के लिए नहीं चाहना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप सोचते हो क्या कि पनिशमेंट मुझे ना मिले और लेकिन आप वही पनिशमेंट दूसरे को देने की बात करते हो, तो ये क्या हो गया, ये अपने आप में फॉल्स स्टेटमेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहां पे आप मॉरली इनकरेक्ट हो जाते हो। तो वो यही कहते हैं कि वैसे ही क्या होना चाहिए कि हर ह्यूमन बीइंग को वैसे ही ट्रीट किया जाना चाहिए जैसा ट्रीट करने वाला ह्यूमन बीइंग अपने लिए भी रेडी हो, ठीक। फिर दूसरी चीज क्या है, दूसरा आर्गुमेंट ये कहते हैं we should make sure that we don't treat the other person as means to our ends. बहुत गहरी बात है ये, क्या कि मींस टू our ends मतलब क्या होता है। देखो एंड मतलब जैसा आपका स्कूल पहुंचना एंड हो गया, ठीक है, वो आपका अल्टीमेट गोल है, एंड है वो स्कूल तक जाना। अब मींस क्या होगा, तो आप साइकिल से जा रहे हैं, मोटरसाइकिल से जा रहे हैं, कार से जा रहे हैं, हेलीकॉप्टर से जा रहे हो, जहाज से जा रहे हो, जैसे भी जा रहे हो, वो मींस हो गए, ठीक है। तो ये मींस और एंड का रिलेशन समझ में आया।
अब यहां पे समझना कि हम हर चीज किसी ना किसी ऑब्जेक्टिव से, किसी ना किसी एंड से करते हैं। आप ये चैप्टर पढ़ रहे हो, क्यों पढ़ रहे हो? क्योंकि आपको खत्म करना है चैप्टर, समझना है पूरा, ठीक है। मींस क्या हो गया, वीडियो लेक्चर्स के थ्रू देख रहे हो आप, ठीक है। तो वैसे ही क्या है कि ह्यूमन बीइंग जब काम करवाते हैं, जैसे ह्यूमन बीइंग को क्या करना है, घर बनाना है एक, तो अब घर बनाना उनका एंड हो गया, लेकिन मींस क्या होगा, तो मजदूरों से घर बनवाएंगे वो, ठीक है, मजदूरों से वो घर बनवाएंगे। तो यहां पे इमैनुअल कांट डिग्निटी को कैसे जोड़ते देखो, तो we should make sure that we don't treat the other person as a means to our end, ठीक है। आप दूसरे इंसान से काम करवा रहे हो, ठीक है, लेकिन आप उसे सिर्फ एक मोहरा, एक रास्ता, एक जरिया मत बनाना अपने मंजिल तक पहुंचने का, ठीक है। क्यों, बहुत अच्छी बात बताइए, देखो समझना, that is we should, क्योंकि जैसे क्या होता है ना, मींस मतलब क्या होगा कि हम रास्ता या फिर जरिया किस चीज को बनाते हैं, जैसे गाड़ी हो गई, गाड़ी किस क्या हो गई आपकी मींस हो गई स्कूल तक पहुंचने की, कहीं डेस्टिनेशन तक जाने की। तो हम क्या करते हैं, उसे सिर्फ उस काम तक ही सीमित देखते हैं, बोलते हैं कि उसका दूसरा अपना, उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू खुद की कुछ नहीं है गाड़ी की, ठीक है। तो हम अगर ह्यूमन बींग्स को भी ऐसे ही ट्रीट करने लगेंगे तो गलत है, वो ह्यूमन डिग्निटी को हर्ट करेगा, ठीक है। तो वो यही कहते हैं Immanuel Kant, we should respect people not because they are useful to us, ठीक है। आप लोगों की रिस्पेक्ट सिर्फ इसलिए मत करो क्योंकि वो आपके लिए यूजफुल है। कैसे आपके लिए यूजफुल है, जैसे मान लो कि आपने घर बनवाया तो मजदूर काम करके दे रहा है आपका, इसलिए बस आपका काम का नहीं है वो, ठीक है। आपको उसको रिस्पेक्ट देना पड़ेगी क्योंकि जिस तरह से आप एक इंसान हो, आपके अंदर जो लाल कलर का खून है, जैसे आप खाना खाते हो वैसे ही वो मजदूर भी लाल कलर का खून रखता है और वो भी वैसे ही खाना खाता है, ठीक है। तो आपके लिए यूजफुल है जब तक ट्रीट करो, उसके बाद ट्रीट ना करो सही तरीके से, तो ये क्या हो जाएगा, ये उसकी डिग्निटी के अगेंस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो we should respect people not because they are useful to us but because they are after all human beings. तो अब जब ह्यूमन बींग्स हैं तो they also deserve human dignity, ठीक है। स्टार्टिंग में फिर आ जाओ, ह्यूमन बींग्स हैं तो उनकी भी डिग्निटी होगी। तो इस सेंस में क्या है, जब सबकी डिग्निटी है तो ह्यूमन Rights के फॉर्म में everybody should have equal rights. So this was the moral conception of rights given by Immanuel Kant. I hope you enjoyed it. समझ में आई ये चीजें। अब देखो इसमें क्या है कि क्या होता है कि डायरेक्ट क्वेश्चन आए ना आए उस पर प्रोबेबिलिटी कम रहती है, लेकिन आपको एक थिंकिंग समझ में आई कि हाँ इमैनुअल कांट क्या कहना चाहते हैं, तो वो मैंने आपको बताया, समझाया। आशा करता हूं सभी प्रकार के डाउट क्लियर हो गए हैं। किसी प्रकार के डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर क्लास 4th से क्लास 12 तक इसी तरह से सभी subjects, chapters, topic, sub topic सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you very much.